Hello students, this is your GK session and the topic name is animal and their babies previous session में मैंने आपको animal और उनके babies के बारे में कराया था आज हम उसका remaining part करेंगे बड़ सबसे पहले एक बार फिर से recall कर लेते हैं शिप और इट्स लेम, मंकी और इट्स इंफैंट, कैट और इट्स किटन, टाइगर और इट्स कर्व, डियर और इट्स के बेबी को कहेंगे I hope आपने लर्न कर लिये हो, अब हम करते हैं हमारा प्रैक्टिस टाइम, identify the animals and their young ones Young ones means उनके बेबी, trace and write their name in the space provided आपको animals के नेम, trace करने हैं और उनके young ones के नेम, note down करने हैं, write करने हैं जो space आपको दिया गया है तो देखिए बच्चों, सबसे पहले आपको दिख रही है शिप तो आपको इस तरीके से trace करना है, s, h, e, p, ship अब देखिए, आपको right hand side पर ship का बेबी दिख रहा है पताईए क्या कहते हैं ship के बेबी को, ship के बेबी को कहते हैं lamb तो यहाँ पर दिख दीजे, l, a, m, b, lamb second है deer, आपको पहले ऐसे trace करना है, d, e, r, deer और deer के बेबी को बताईए क्या कहते हैं, deer के बेबी को कहते है, fawn next है dog, पहले ऐसे trace कीजिए, d, o, g, dog dog के बेबी को कहते हैं, क्या कहते हैं बच्चों बताओ, dog के बेबी को कहते हैं puppy दिखिए, p, u, double p, y, puppy तो dog के बेबी को कहते हैं, puppy इस तरीके से लिख दीजे, next है cat पहले इस तरीके से trace करेंगे, c, a, t, cat और cat के बेबी को कहते हैं kitten तो लिख दीजे यहाँ पर, k, i, double t, e, n, kitten तो इसी तरीके से आपको page number 55 complete करना है अपनी book में और उसके बार, उसकी photo मुझे whatsapp पे भेजनी है साथ ही साथ date डालना ना भूलें हम फिर मिलेंगे, bye bye, we'll meet again झालना ना भूलें